नमस्कार दोस्तों, मैं अमित चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं Himalaya Edu Hub के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म के ऊपर। जैसा कि आप सभी ने आजकल सुन रखा है, ये चीज आजकल काफी सुर्खियों में चल रही है, पटवार भर्ती 2024, पटवार भर्ती 2024। आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ये भर्ती जस्ट आने को ही है, लेकिन इससे पहले आपको सामना करना पड़ेगा सीईटी 2024 का। थोड़ा सा देखो, अपन विस्तार में समझते हैं इन बातों को कि आखिर ये माजरा क्या है। ठीक, ये चीजें आपस में एक दूसरे को कोरिलेट करती हैं। पटवार, सीईटी और सीईटी ग्रेजुएशन के अंदर आने वाली जितनी भी भर्तियां हैं पटवार की तरह, वो सारी की सारी भर्तियां एक दूसरे से अच्छी खासा संबंध बनाती हैं। देखो, मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं। जैसे अपन बात करें सीईटी ग्रेजुएशन की प्लस सीईटी 10+2, मैं ये मैं बात कर रहा हूं अभी जो आगामी सीईटी है जो जस्ट आने को ही है, पूरा मसौदा तैयार कर लिया गया है, इसके अंदर जो भर्तियां निकाली जानी है उनका मसौदा तैयार हो चुका है। बस अब जल्दी से जल्दी वो नोटिफिकेशन जारी होना बाकी है, जिसे देखते ही आप लोग किताबें पलटने लग जाते हो। ठीक, बस जस्ट आने को है और जल्दी से जल्दी मैं वापस से आऊंगा इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर और आपको बताऊंगा कि इतने दिन पहले मैंने आपको ये बात कही थी और ये वो नोटिफिकेशन रहा और ये रही परीक्षा की तिथि। देखो, सीईटी ग्रेजुएशन और सीईटी 10+2 इन दोनों का संबंध सभी भर्ती परीक्षाओं से है। rajasthan में जितनी भी भर्ती परीक्षा होती हैं इन सभी से इनका संबंध है। किस प्रकार से है? क्योंकि इनके अंदर जो सिलेबस है वो सिलेबस इन भर्ती परीक्षाओं के अंदर है जो सीईटी के अंतर्गत आती हैं, ग्रेजुएशन के अंदर भी आती हैं और 10+2 के अंदर भी आती हैं। हालांकि ऐसा हो सकता है कि किसी भर्ती परीक्षा के अंदर एक टॉपिक नहीं है, लेकिन वो टॉपिक किसी दूसरी भर्ती परीक्षा में आपको मिल सकता है। और ऐसा है नहीं कि अपन पटवारी का पेपर दे रहे हैं तो अपन ग्राम सेवक का पेपर नहीं दे रहे, देंगे ना, जो पटवारी का देंगे वो ग्राम सेवक का भी देंगे। ऐसा हो सकता है भाई पटवारी में कोई टॉपिक है वो ग्राम सेवक में नहीं है, ग्राम सेवक में कोई टॉपिक है वो पटवारी में नहीं है। ठीक, लेकिन अगर देखा जाए पूरा पूरा लगभग 90% से ज्यादा जो सिलेबस है वो आपस में इनको कोरिलेट करता है। अगर आप लोगों ने सीईटी फाउंडेशन, सीईटी 10+2 की तैयारी अच्छे से कर ली और उस तैयारी को आपने कंटिन्यू रखा तो आप आराम से भर्ती परीक्षाओं में अच्छे अंक से पास हो जाओगे और अपनी सरकारी नौकरी हासिल कर लोगे। बस जरूरत है आपको इस चीज का विश्लेषण करने की क्वेश्चंस का लेवल कैसा आ रहा है। पिछली सीईटी की एग्जाम भी थी, सबने दी एग्जाम, लेकिन किसी ने उसको सीरियस नहीं लिया और सीरियस नहीं लेने का परिणाम सभी ने भुगता है साल भर आराम से। अगर इस भर्ती को भी आप लोग सीरियस नहीं लेते हो, अभी तो आपने सिर्फ एक साल भुगता है, अगर इस भर्ती को आप सीरियस नहीं ले सकते, हो सकता आपको दो साल, तीन साल, चार साल या पांच साल भी भुगतना पड़ जाए। इसलिए आपको इस भर्ती को भी सीरियस लेना है। ये भर्ती अगर मानी जाए तो ये भर्ती सितंबर या फिर अक्टूबर में सीईटी की एग्जाम हो जाएगी और सीईटी की एग्जाम हो गई तो जो पटवारी की अभी जो विज्ञप्ति आई थी जिसकी अपन बात कर रहे थे, एक नोटिफिकेशन आया था 23 मई 2024 को। इस नोटिफिकेशन के अंदर जिलेवार पटवारी के पद दिए हुए थे, रिक्त पदों की सूचना दे रखी थी। तो अगर इसको देखें अपन और सूत्रों की माने तो लगभग कम से कम, मैं बात कम से कम की करूंगा आपके सामने, कम से कम 3000 पदों पर नई पटवारी भर्ती आने को है। तो उसकी तैयारी के लिए आप लोग आज से ही लग जाओ। थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक बात कही कि थी, उस दिन भर्ती आएगी उस दिन आप लोग किताबें पलटने लग जाओगे, उस दिन आपको यह समझ नहीं आएगा कि हम पढ़ें क्या और हम छोड़े क्या। इसलिए आज ही तरीके से लग जाओ, एक एक टॉपिक उठा लो, सिलेबस के प्रिंट आउट निकलवाओ, सीईटी के ग्रेजुएशन का सिलेबस का जो प्रिंट आउट है वो निकलवाओ, टेन प्लस टू वाला निकलवाओ। लेकिन आप लोग नहीं निकलवाओगे मुझे पता है, क्योंकि आप लोग इस इंतजार में बैठे हो कि इनका नया नोटिफिकेशन आएगा और ये सिलेबस बदल के देंगे। अरे भाई कितना बदल देंगे, बदलेंगे तो पांच परसेंट दस परसेंट बदल देंगे। एक बार खुद सोच के देखो, कभी आपने हंड्रेड परसेंट सिलेबस पूरा किया है किसी एग्जाम का? इसलिए इन चीजों को सीरियसली लो, हल्के में मत लो। खुद को पूछ के देखो एक बार कि आप जो चीजें सोच रहे हो वो आपके लिए ठीक है कि नहीं है। आप लोग क्या करोगे, हंड्रेड परसेंट जो सीईटी टेन प्लस टू और सीईटी ग्रेजुएशन और पटवारी भर्ती परीक्षा का सिलेबस उठाना, ग्राम सेवक का सिलेबस उठा लेना, इसके अंदर और जो भी भर्ती परीक्षाएं हैं एलडीसी का उनका सिलेबस उठा लेना। आप लोग उस सिलेबस को मैच करके देखना आपस में, आप लोगों को खुद पता लग जाएगा कि भाई सीईटी ग्रेजुएशन के अंदर अगर टॉपिक डाल रखे हैं तो सीईटी टेन प्लस टू के अंदर तो सब टॉपिक पड़े हैं। उसी प्रकार आप देखो तो सीईटी ग्रेजुएशन के अंदर टॉपिक डाल रखे हैं तो पटवारी के अंदर उसके सब टॉपिक पड़े हैं। और अगर आप सच में देखो तो पटवारी का जो पिछला सिलेबस था और सीईटी ग्रेजुएशन का जो सिलेबस है उसमें कंप्यूटर का जो पोर्शन है वो एज इट इज हंड्रेड परसेंट एक एक लाइन सेम है। तो जिस बच्चे ने सीईटी ग्रेजुएशन के अंदर कंप्यूटर पढ़ा है, अच्छे से पढ़ा है, उसको पटवारी के लिए अलग से कंप्यूटर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ी, वहीं से उसने क्वेश्चन ठीक कर दिया।
इसलिए अगर आप लोग सीईटी की तैयारी पे लग जाते हो आज से ही, भाई ये तो भर्ती परीक्षाएं होंगी, पटवारी तो आ, आ रही है, बस आपके दरवाजे पे ही है, ठीक, ग्राम सेवक भी आएगी, एलडीसी भी आएगी, जितनी भी भर्ती परीक्षाएं हैं सारी होंगी। इसलिए आप लोग सीईटी की तैयारी के तो लग ही जाओ, अभी से लग जाओ। और इस चीज को देखते हुए हिमालय एजू हब ने आपके लिए सीईटी का निःशुल्क बैच प्रारंभ किया है। यह बैच पूर्णतः ऑनलाइन निःशुल्क रहेगा। यूट्यूब के इसी चैनल पे, इसी प्लेटफॉर्म पे रोज क्लासें होती है चार घंटे की। एक क्लास होती है राजस्थान ज्योग्राफी की, एक होती है राजस्थान हिस्ट्री की, एक होती है रीजनिंग की और एक क्लास होती है मैथ्स की। जैसे ही इनका सिलेबस कंप्लीट होगा वैसे ही दूसरे सब्जेक्ट आ जाएंगे, फिर उनकी क्लासेस लगेगी, इनकी भी टाइमिंग बढ़ा सकते हैं। खैर वो छोड़िए, बाद की बात है। लेकिन आप लोग इस लाइव सेशन से अगर जुड़ें तो एक बार आप जरूर देखना आपको पढ़ाया कैसा जा रहा है। और एक चीज आप ये और देखना कि ये फ्री में पढ़ा रहे हैं तो कहीं चीजें इररिलेवेंट तो नहीं पढ़ा रहे। इसलिए आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं, आप पिछला पेपर उठाना, उस पेपर क्या उस वो टॉपिक उठाना, उस पेपर के अंदर वो टॉपिक उठाना जहां से क्वेश्चन आए हुए हैं, जो टॉपिक आपकी ऑनलाइन क्लास के अंदर चल रहा है। आप ये देख लेना कि आपकी ऑनलाइन क्लास के अंदर जो चीज आपको करवाई गई है वो आपको मिलेगी उस पेपर के अंदर, ठीक। तो जो सीईटी फाउंडेशन बैच है, थोड़ी सी उसकी जानकारी मैं आपको देता हूं। हिमालय एजू हब ने जिसको शुरू किया है, बैच का नाम है भाई सीईटी फाउंडेशन बैच। इस बैच में ना सिर्फ आपको सीईटी की तैयारी करवाई जाएगी, बल्कि सीईटी के अंतर्गत जितनी भी भर्ती परीक्षाएं आती हैं टेन प्लस टू के अंदर, ग्रेजुएशन के अंदर, उन सभी की तैयारी आपको करवाई जाएगी। साथ साथ में आपको टेस्ट सीरीज भी दी जाएगी, जिससे आपकी रेगुलर प्रैक्टिस हो सके और आप प्रत्येक टॉपिक को मजबूत बना सको। आप उस टॉपिक को पढ़ो, उसके क्वेश्चन सोल्व करो, हम आपके टेस्ट लेंगे। रोज आपका टेस्ट हमारे Telegram Channel के ऊपर आ जाएगा। तो जो इंटरेस्टेड बच्चे हैं, जो बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं, जो ऑफलाइन क्लासरूम के अंदर बैठ के पढ़ना चाहते हैं, वो दिए गए नंबर पे संपर्क करेंगे, उनको संपूर्ण जानकारी हम आराम से दे देंगे। और जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं, जो काफी दूर हैं, जो इंस्टीट्यूट नहीं आ सकते, वो बच्चे रेगुलर यूट्यूब के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास लें। साथ साथ में आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर यूट्यूब चैनल की लिंक दी गई है, आप यूट्यूब चैनल नहीं सॉरी Telegram Channel की आपको लिंक दी गई है, आप लोग Telegram Channel ज्वाइन कर लें। और साथ साथ में आपको Telegram Channel की लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप लोग Telegram Channel ज्वाइन कर लें, ताकि जितने भी टेस्ट हो, जितनी भी अपडेट होती है, जितनी भी भर्ती परीक्षाएं होती है, उनसे संबंधित सारी की सारी खबरें आप तक समय के साथ पहुंच जाए। उसी के साथ साथ टेलीग्राम, हमारे Telegram Channel के ऊपर क्विज चलती रहती है। वो क्विज जो है वो कहीं से कॉपी पेस्ट नहीं होती, क्योंकि अक्सर मैंने देखा है टेलीग्राम पे चलने वाली जो क्विज हैं वो टोटली कॉपी पेस्ट होती हैं और वो बहुत सारी चीजें उनमें गलत भी होती हैं। लेकिन हम विरोध कहाँ करें, मैसेज किसको करें? एडमिन साहब रिप्लाई नहीं देते या फिर एडमिन साहब मिलते ही नहीं है ग्रुप में, करें तो क्या करें? इसलिए कई बार क्या होता है कि बच्चा टेलीग्राम पे क्वेश्चन सोल्व करता है, गलत क्वेश्चन सोल्व करता है और मार खाता है परीक्षा के अंदर, और फिर आके यूं बोलता है मैंने तो टेलीग्राम पे किया था और यही किया था। इसलिए हिमालय एजु हब टीम जो है अच्छे से प्रश्नों को परखती है, उनके ऑप्शंस को परखती है और उसके बाद ही आपके सामने। हम ये काम नहीं करते कि सारे दिन हमने टेलीग्राम पे क्वेश्चन डाल रहे हैं, सुबह डाल दिया दस बीस पंद्रह सौ सौ क्वेश्चन, ऐसा कुछ भी नहीं है। दिन के एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, मैक्सिमम तीन क्वेश्चन। लेकिन जो क्वेश्चन डालेंगे वो हकीकत में क्वालिटी के होंगे। आप जाओ टेलीग्राम पे और एक बार करके देखो, ठीक। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी। तो अधिक जानकारी जिस भी बच्चे को चाहिए इस बारे में, सीईटी फाउंडेशन बैच के बारे में, पटवारी, ग्राम सेवक, राजस्थान पुलिस, ठीक, पशु परिचर, तो जो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको नंबर दिए गए हैं उस पर आप लोग व्हाट्सएप कर सकते हो। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।